अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube चैनल टेक वेब में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप Windows 7 को कैसे आप अपग्रेड करेंगे Windows 10 में, बिल्कुल फ्री में आपको, लेकिन इसके लिए आपको जो है इंटरनेट की ज़रूरत होगी। हम यहाँ पर इस मेथड में यूएसबी बूटेबल नहीं बनाएंगे, हम सीधे अपने कंप्यूटर को अपग्रेड करेंगे Windows 7 से Windows 10 तक। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं जो पहला स्टेप है हमें क्या करना है। हम अपने गूगल ब्राउज़र पे आएंगे, जो भी आप ब्राउज़र यूज़ करते हो, और यहाँ पर आप लगाएंगे मीडिया क्रिएशन टूल या आईएसओ फाइल Windows 10। तो आपको यहाँ पर ये ऑप्शन दिखाई देगा और आपको डाउनलोड Windows 10 आईएसओ फाइल पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आप main web main official web page जो माइक्रोसॉफ्ट की है वहाँ पर आएंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा डाउनलोड टूल नाउ, इस पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद एक सॉफ्टवेयर छोटा सा डाउनलोड होगा 17-18 एमबी का, जो आप दिख रहा है आपको लेफ्ट हैंड साइड पे। तो ये जो है ये डाउनलोड होने में थोड़ा टाइम लगेगा और जैसे ही ये डाउनलोड होगा उसके बाद आपके जो आपका जो कंप्यूटर है उसमें इस टाइप का एक स्क्रीन आएगा। तो यहाँ पर दिखाई देगा कि गेटिंग फ्यू थिंग्स रेडी, आपको यहाँ पर वेट करना है। तो आ, कुछ समय ले सकता है ये तो, लेकिन अगर आपके पास यहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन है तभी आप ये वाला स्टेप यहाँ पर कर सकते हो, अदरवाइज़ आप यहाँ पर आईएसओ फाइल पहले आपको डाउनलोड करनी है। तो चलिए यहाँ पर एग्रीमेंट आ रहा है, मैं एग्रीमेंट अगर आप चाहते हो आप पढ़ोगे, अदरवाइज़ आपको यहाँ पर इसको लीव करके यहाँ पर आप एक्सेप्ट बटन पे आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो मैंने यहाँ पर एक्सेप्ट पे क्लिक किया है और उसके बाद यहाँ पर फिर से मुझे ये मैसेज आएगी गेटिंग फ्यू थिंग्स रेडी, और उसके बाद अपग्रेड दिस पीसी नाउ पे मैं क्लिक करूँगा, क्योंकि मैंने आपको बोला है कि मैं आईएसओ फाइल डाउनलोड नहीं करूँगा। अगर आप आईएसओ फाइल पेन ड्राइव में बनाना चाहते हो तो आप दूसरा स्टेप करोगे। तो उसके बाद यहाँ पर मुझे नेक्स्ट करना है, क्योंकि अब मैं यहाँ पर इसको डाउनलोड करने वाला हूँ। यहाँ पर नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है और इसमें अब प्रोग्रेशन आपको दिखाई देगी कि कितना परसेंट हो गया है और आपको वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट करके आपको जो फाइल्स है वो आपको रखनी है, तो आपको keep files as it is रखना है, चाहे वो प्रोग्राम्स है या चाहे आपकी पर्सनल फाइल्स है। उस वाले बटन पे जो पहला ही ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देना है। अगर आपको डिलीट करना है तो आप वहाँ पर और भी कोई ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। तो मुझे डिलीट कुछ भी नहीं करना है, तो मैं इस पर क्लिक करके नेक्स्ट पे आपको यहाँ पर मैं इधर क्लिक करके इंस्टॉल करने की कोशिश करूँगा। और यहाँ पर मुझे और यहाँ पर बता रहा है ये प्लीज़ वेट, तो मैं थोड़ा सा वेट करूँगा। तो इसमें थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लगेगा क्योंकि इसको पूरा ये देखिए यहाँ पर अब और यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा और आपको उस पर क्लिक कर देना है।
और यहाँ पर मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब जाके जो है Windows 10 की जो नेसेसरी फाइल्स है, जो रजिस्ट्री फाइल्स है या जो बाकी जितनी भी फाइल्स है, वो यहाँ पर हमें अब डाउनलोड होना शुरू हो गई है। तो इसमें भी लगभग आधे घंटे का समय कम से कम लग सकता है। तो अब मैंने थोड़ा सा स्क्रीन जो है रिकॉर्ड पास पे रखा था। तो उसके बाद आपका जो कंप्यूटर है, आपका कंप्यूटर कुछ टाइम लगभग दो तीन बार रिस्टार्ट होगा, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपका जो कंप्यूटर है फिर से खुद ब खुद चलने लगेगा। तो दो तीन बार कम से कम ये आपका जो कंप्यूटर है वो रिस्टार्ट हो जाएगा। अभी यहाँ पर ये ज़ीरो परसेंट दिखा रहा है और इसमें भी आपको टाइम यहाँ पर लगने वाला है, क्योंकि पूरी की पूरी जितने भी फाइल्स है, जितने भी ड्राइवर्स है, आपको कोई ड्राइवर फिर ज़रूरत नहीं है डाउनलोड करना, क्योंकि ये सारे के सारे पहले ही विंडोज़ जो अपडेट आ रही है उसी में सारा का सारा इंस्टॉल हो जाएगा। तो फिर से एक बार ये रिस्टार्ट हो रहा है और उसके बाद यहाँ पर 58, उसके बाद और एक बार यहाँ पर मैं रिस्टार्ट इसको कर रहा हूँ क्योंकि ये मांग रहा है रिस्टार्ट, तो रिस्टार्ट पे एक बार क्लिक करना है। और यहाँ पर फिर से ये वर्किंग ऑन अपडेट्स 80% हो गया है। तो जी हाँ, तो अभी सारा का सारा जो प्रोसेस है वो हमने कंप्लीट किया है। और अब देखिए आप, आपका जो मेन स्क्रीन पे आएगा ये Windows 10 आएगा, क्योंकि हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो यहाँ पे इंस्टॉल हो गया है और आपका जो है वेलकम मैसेज आया है, we have got some updates for you. तो उसके बाद ये और थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि जितने भी अपडेट्स है वो यहाँ पर आपको अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करके देगा, चाहे वो वाईफाई ड्राइवर हो, साउंड ड्राइवर हो, माउस ड्राइवर हो या यूएसबी का ड्राइवर हो, जितने भी आपको कंप्यूटर में ड्राइवर्स चाहिए वो ये खुद ब खुद यहाँ पर डाउनलोड करेगा और इंस्टॉल करेगा। आपको मैन्युअली कुछ भी चीज़ करने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। तो आपको बिल्कुल आपके स्क्रीन पे रहना है और जो भी ऑप्शन बोल रहा है आपको वो सिलेक्ट कर देना है। और ये देखिए यहाँ पर सब कुछ ये बोल रहा है लीव एवरीथिंग टू अस। अब यहाँ पर हमारा जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गया है। और उसके बाद यहाँ पर आपको जो कलर की सेटिंग आती है और बाकी जितनी भी सेटिंग्स हैं आप यहाँ पर देखकर अपनी सेटिंग्स करेंगे। मैं फ़िलहाल यहाँ पर इनको इग्नोर करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। और यहाँ पर जो मेरा जो सॉफ्टवेयर है, जो मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम है वो बिल्कुल रेडी है और डाउनलोड हो गया है। और ये देखिए ये मैं अभी Windows 10 पे आ गया हूँ। तो ये एक इजी सा मेथड था और होपफुली आपको वीडियो पसंद आ गया होगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे वीडियो को लाइक करें।